कई बार सन टैन और pigmentation के कारण हमारा चेहरा बहुत ज़्यादा ख़राब दिखने लगता है, बहुत ज़्यादा चेहरे पे दाग धब्बे दिखने लगते हैं। इसे किस तरीके से कम करें और जो फाइन लाइन है उसे भी किस तरीके से कम करें, ये रेमेडी मैं आपके लिए लेके आई हूँ जो आपके चेहरे से दाग धब्बा, दाग धब्बे हटाएगा, pigmentation कम करेगा और आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा ग्लो लाएगा, निखार लाएगा। नमस्कार, welcome my channel. आप सब कैसे हैं? मेरे चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो हेल्प लगे प्लीज़ लाइक और शेयर करें और कमेंट करके बताएं हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। तो इस रेमेडी को किस तरीके से बनाना चलिए हम बताते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक चम्मच लिया है चंदन पाउडर। चंदन पाउडर से हमारे चेहरे पर बहुत अच्छा निखार आता है। जो चेहरे के दाग धब्बे हैं, कील मुहासे के निशान है, वो इससे चले जाते हैं। ये ले लिया है मैंने एक चम्मच। सेकंड मैंने यहाँ एक चम्मच जो हमने संतरे का छिलके है उसको ग्रेट करके ले लिया है। Orangepill, आप चाहे तो मार्केट वाला भी Orangepill पाउडर आता है उसे ले सकते हैं, लेकिन अभी फ्रेश ले लें क्योंकि अभी इसका सीज़न ही चल रहा है, आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। फिर मैंने आलू का रस लिया है, दो चम्मच लगभग। आलू को ग्रेट करके इसका जूस निकाल लिया है। इससे हमारे चेहरे पे जो डेड सेल है पूरी तरीके से निकल जाती है, चेहरे में बहुत ज़्यादा ग्लो आता है, एंटी एजिंग का काम करता है आलू का रस और हमारे जो चेहरे पे बहुत ज़्यादा निखार आता है। फिर मैंने लिया है एक चम्मच दही। दही हमारी स्किन को टाइट बनाता है, लाइट बनाता है, हमारे चेहरे पे ओपन पोर्स है उसे कम करने में मदद करता है। बहुत ही अच्छा इससे हमारे चेहरे पे फेयरनेस आती है। इसे डाल देंगे और सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दे। मिक्स करने के बाद ये ठीक है, अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम लगाना किस तरीके से, इसका सही तरीका क्या है ये बताएंगे। तो यहाँ चेहरे को पहले अच्छे से क्लीन कर ले। मैंने यहाँ अपने चेहरे को पहले से क्लीन करके रखा है और इसे एक मोटी लेयर अपने चेहरे पे लगा ले। ये थोड़ा गिरेगा भी क्योंकि थोड़ा दरदरा रहता है ऑरेंज के कारण, तो इसे मोटी सी एक अपने चेहरे पे लेयर लगा लेना है। और जहाँ आपका ज़्यादा pigmentation है, कालापन है चेहरे पे, दाग धब्बे, उस जगह पे आप अच्छे से लगा लें और इसे लगा के हमें पंद्रह मिनट के लिए छोड़ना है। ऑरेंज के छिलके में विटामिन सी होता है जो हमारी स्किन को क्लीन करता है, चेहरे से दाग धब्बे हटाता है, बहुत अच्छा ग्लो लाता है हमारी स्किन में। यहाँ पर मैंने अच्छे से चेहरे पे अपने अप्लाई कर लिया है और इसे फिर सूखने के लिए छोड़ देंगे।
पंद्रह मिनट हो गया, ये हल्का सा सूख के तैयार हो गया। अब इसे अपने हल्के हाथों से फिंगर टिप्स की मदद से अपने चेहरे को क्लीन कर लें। इस तरीके से धीरे धीरे हमें निकाल देना है इस पैक को। ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और इसे निकालने के बाद फिर नॉर्मल पानी आप ठंडे पानी से चेहरे को वॉश कर दें। यहाँ ये पैक पूरी तरीके से निकल के तैयार हो गया। जिस तरीके से हम उपटन निकालते हैं, बहुत ही आसानी से निकल गया है और साफ़ हो गई है स्किन। आखिरी में मैंने चेहरे को धो लिया है और इसके बाद विटामिन ई का ऑयल मैंने अपने चेहरे पर अप्लाई किया। आप चाहे तो जो भी आपको ऑयल सूट करता हो वो आप इसे लगा लें अपने चेहरे पे और रात को लगा के सो जाए। इस पैक को आप रात के समय ही लगाएं, इसको, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। आपकी जो भी चेहरे की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी, चेहरे के दाग धब्बे ख़त्म होंगे और आपको काफ़ी इससे रिलैक्स मिलेगा।